कि नमस्कार दोस्तों धिरन बोलोग में आप लोग स्वागत है कि मैं कि अख़वारों के माध्यम से तरह तरह कहानियां लेख और विम्कषा बाते रहता हूं विडियो को मायद्यम से तो उसी सिलसले में आज मैं पेपर के मायद्यम से कुछ एक लड़का का सफलता की कहानि शुना रहा हूं पढ़ाई करने के पढ़ाई करने के बाद एक जवाब मिला लेकिन उस जवाब में उसको मन नहीं लगा मन या कुछ अपना कुछ नया तरिका सोचा कि मैं ऐसा करूँ जो मुझे तो रोजगार मिले गया है दुसरों को भी रोजगार दे सकते हैं उसे के बारे में है एक बंजर खेत का सोना उगलना कोई कोरी कलपना नहीं है यह थोड़े इनुवेशन, थोड़ी तकनिक और थोड़ी मेहनत का एकदम सही तालमेल है यही तालमेल बठाया और साह जहापूर के अतुल मिश्रा आज अपने चूने हुए केरियर को छोड़ने के बाद भी अच्छी खासी कमाई कर रहे है और कही जुआओं को सफलता की राह चुनने का नया नजरिया भी दे रहे है उत्तर प्रदेश में सहजहापूर के चिल हुआ गाउं के रहने ओले अतुल मिश्रा ने चैन्ने इसे कम्पूटर साइन्ट में भी टेक किया है एक समचार एजन्सी से बादचीत में उन्होंने बताया कि पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने फैसला किया कि वह संदर सेलरी वाली नोकरी के बजाए अपने गाउं में कुछ ऐसा करेंगे जिसमें वह अपने आसपास के अधिकतर लोगों का भला कर सके और कुछ ऐसा जिसमें जिससे उनके गाउं को भी पहचान मिले कैसे हुई शुरुवात अतुल बताते हैं कि उनके घार में गेहों की खेती पहले से हो रही थी लेकिन उसमें कमाई लागत की तूलना में कम ही रहती थी काफी जमिन बंजर भी पड़ी थी उन्हें इंटरनेट पर खेती को लेकर जनकारी इकठा करने शुरू कर दी शुरू की और काफी सोच समझने के बादन नहीं किया कि वहाँ ड्रेगन फ्रूट की खेती करेंगा द्रेगन फ्रूट होता है फल होता है दोस्तों बहुत यहां आसान काम नहीं था क्योंकि ड्रेगन फूर्ट थाइलेंड स्री लंका और वियतना में लोग प्रिया है भारत में इस फल की वेवसाइक खेती इन दिनों बढ़ रही है बाजार में यहां 200 से 800 रुपया किलो परती किलो गिराम तक के मुल में बिखता है अतुल ने खेती के लिए परिवार की बंजर जमिन को चुना खेती में उन्होंने कई देशी तरह के अपनाये हैं साल 2018 में वह महरास्ट में सोलापूर से ड्रेगन फूर्ट के कुछ वधे लेकर आये और उन्हें उस बंजर जमिन में लगा दिया ड्रेगन फूर्ट में फल ए उन्हें बढ़िया मुनफा मिल रहा है आगे के जोजना के लिए बताते हैं कि परिवार के साथ एकड़ बंजर जमिन अभी और है उसे भी अगले सीजन तक इसकी खेती के लिए उप्योग कर लेंगे उन्होंने अपने साथ इसमें चार लोगों को और सामिल किया है ताकि इ पिहार और राइजो से और राइजो से लोग उनके पास इसकी सलाह लेने पहुंच रहे हैं अतुल कहते हैं जो लोग मेरे पास इसके पोधे खेदने आते हैं मैं उन्हें उसे उगाने के टिप्स भी देता हूं देखे दोस्तों उसका भी एक जुनुन था कि मैं कुछ करू एसा नया काम करूं जैसे कुछ बेरोजगारों को रोजगार भी दे सके ठीक है दोस्तों कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा और लाइक और सब्सक्राइब कर दीजेगा ठीक है दोस्तों